कि क्या आपके आखों की रोशनी कम होती जा रही है या आपकी आखों से पानी डबकता है या फिर आपकी आखों में जलन मेहसूस होती है तो इस वीडियो में हम आपको इसी मुद्धे पर जानकारी देंगे तो आए वीडियो में आगे बढ़ते हैं मैं आप से करूँ छोटी प्रेश्ट अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया तो फिलीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बैल आइकन प्रेश चलिए फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ते हैं कि आप भी अपने आखों की कम रोसनी की कारण परेशान हैं और अप बिल्कुल सई वीडियो देख रहे हैं इसके साथ ही हम यह भी जानेंगे कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यह बिल्कुल सरलभासा में समझाएंगे आज के समय में हर व्यक्ति के लिए वस्त और फिट रेना बहुत जरूरी है पर आने वाले समय में काम का ज्यादा हो और आपको इसके करण कम दिखाई देता है तो आपको सारे एग रूप से कोई कमजोरी भी हो सकती है इसकी वज़य से आपको बीमारियों का साब ना करना पड़ सकता है कई बार लोगों को लगातार काम करते करते ज़्यादा समय हो जाता है तो फिर उक आखों ठक जाती है अंधिरा चा जाता है इस कारण से उन्हें कम दिखाई देने लगता है इसकी वज़े से आखों में कमजोरी पड़ जाती है और इससे आखों कई सारे साइड इफेक्ट भी होते हैं लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुश्के बताने जा रहे हैं जिसको आप खोलो कर हैं इससे आपकी आखों की ड्राइ आई सिंड्रम्स की समस्या दूर हो जाएगी इसके अलावा आप पालक अंडे का सेवन भी कर सकते हैं यह पोसक कत्तों से बरफूर होते हैं और आपकी आखों की रोशनी बढ़ाने में काफी सायता करते हैं पलकें जपकान मुख्य तोर पर यह दिखा जाए तो जो लोग लगातार लैपटॉप कंप्यूटर या मुवाइल का उप्यों करते हैं वह अपनी पलकों को बारवार नहीं जपकाते उन्हें काम करते समय थोड़ी थोड़ी देर में पलकें जपकाते रहना चाहिए इससे आखों तनावनुक्त और सुस्त नहीं होगा और सबसे ज़्यादा आपके आखों की मास्पेशियों को आरा मिलेगा जिससे हमेशा स्वस्त रहेंगी ड्राइएर हमेशा अपने आखों को एसी यानि ठंडी हवा से बचाएं जो सीधी आपके आखों पर पढ़ती हैं एसी की सीधी पढ़ने वाली ठं आखे समय धूब में संग्लास का उप्योग करें ताकि तेज धूब के किरणे आपके आखों पर सीधी ना पड़ें और आखों को हानी नहों पहुंचे तता संग्लास की यूबी प्रोटेक्शन देने वाला ही पहनें जब कभी भी आप किसी इलेक्रिक सामान का उप्योग क कपड़े और आपकी आखे की शुरकशाब बनी रहें आखों का चिसमा कैसे अटाएंग्ष कजए को есс hag ने के मतारने के लिए gent आपके जोस्स हमएं के जिसकते हैं तौह Springs take Sun करेंठे में रोजाना सुबे साम आई सेवन करें को स्वस्थ और सुंदर बनाते हैं रखों की रूस्टनिय बढ़ाएं चाहिं आखों की रूस्टनिय बढ़ाने के लिए पेना बहुत अच्छा होता है तो रूज एक इलास दाजर का जूस पीने से आखों का चस्पा भी कर सकता है या बहुत हुआ जरूदी होती है क्योंकि आइरें की मातरा बहुत ज़्यादा अधिक होती जिससे आखों की रोशनी तेजी से बढ़ती है तो अब जान लेते हैं आखों की देखवाल कैसे करें सबसे पहले तो आप आखों में नमी बनाए रखने के लिए ज्यादा से ज्यादा पानी पीएं इसके अलावा आखों को पानी से धोकर भी स्वस्त रखा जा सकता है साथ ही फलों के जूस का सेवन करें आखों की रोशनी बढ़ाने के लिए सुबह उटकर नंगे पैर खुली घास पर चलें और बॉर्दिंग वॉक जरू रखने के लिए रोज सुबह उटकर खाली पीट पालक की फत्तों का सेवन करें इससे आखों की रोशनी बढ़ाने के साथ सरीर में खून की मातरा भी बढ़ेगी तो फ्रेंड्स क्यासा लगा मेरा आपको यह वीडियो आपको इस वीडियो में हमने आखों की रोशनी करें और कमेंट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा तो चलिए फ्रेंट्स मिलते हैं फरकले वीडियो में तब तक लिए टेक कियर एंड बाय बाय